जय हिंद भाई लोगों, क्या हाल चाल। तो आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच होने वाले बेहतरीन मैच के बारे में, जिसमें हम आपको बताएंगे दोस्तों दोनों ही टीमों के बेहतरीन रिकॉर्ड, प्लेयर्स के स्टेट्स क्या कहते हैं और दोनों ही टीमों के प्लेयर्स की बैटल कैसी होती है। करेंगे हर टॉपिक पर चर्चा डिटेल के साथ इस छोटी सी वीडियो में। Let's go. सबसे पहले पिछले मैच के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। हमने टॉम लेथम को नहीं लिया था, जिसका खामियाजा हमें चुकाना पड़ा और हमने लीग में सेकंड पोजीशन हासिल की। पर कोई नहीं दोस्तों, इस worldcup का पहला मैच खराब गया, पर आगे और भी सटीक जानकारी के साथ हम आ गए हैं दोस्तों इस वीडियो के जरिए, जो कि आगे हम और भी बेहतरीन तरीके से टीम बनाने की पूरी कोशिश करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए सीधा मुद्दे पर आते हैं। पाकिस्तान वर्सेस श्रीलंका का यह worldcup 2023 का आठवां मैच, एशिया की दो बेहतरीन टीमें आमने सामने दिखने वाली है। अगर इन दोनों के बीच पिछला मैच की बात करें तो श्रीलंका ने पाकिस्तान को हराकर फाइनल से बाहर कर दिया था। पाकिस्तान शायद आज के मैच में इसका बदला लेने के इरादे से उतरेगी। वहीं श्रीलंका की टीम अपने पिछले मैच के हार को भुलाकर आज जीत की राह में फिर से लौटने की पूरी कोशिश करने वाली है। तो दोस्तों आज का मैच बहुत ही धमाकेदार होने वाला है, तो वीडियो में बने रहें और जरा भी स्किप ना करें, नहीं तो आप ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारियां पीछे छोड़ जाएंगे दोस्तों, जो कि आज के मैच के लिए आपको टीम बनाने में काफी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों बढ़ चलते हैं हम अपने टॉपिक की ओर। worldcup का अगला कारवां आ पहुंचा है दोस्तों rajiv gandhi international cricket stadium में, जहां एशिया की दो राइवलरी टीम पाकिस्तान और श्रीलंका आमने सामने हमें नजर आने वाली है। तो चलिए दोस्तों हम मैच के वेन्यू के बारे में बात करते हैं। worldcup 2023 का यह आठवां match rajiv gandhi international cricket stadium Hyderabad में खेला जाना है, जो कि भारतीय समय अनुसार दोपहर दो बजे स्टार्ट होगा। अगर इस वेन्यू के रिकॉर्ड की बात करें तो यहाँ कुल सात मैच खेले गए हैं। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने चार और दूसरे बल्लेबाजी करने वाली टीम ने तीन मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग का औसत स्कोर दो सौ अट्ठासी, सेकेंड इनिंग का दो सौ पैंसठ। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो तीन सौ पचास रन है, वहीं लोवेस्ट स्कोर एक सौ पचहत्तर रन है। हाईएस्ट चेस दो सौ नब्बे रन का हो चुका है, वहीं लोवेस्ट डिफेंड की बात करें तो डेढ़ सौ रन का रहा है। तो हम कह सकते हैं दोस्तों आज के मैच में हमें दो सौ साठ से दो सौ सत्तर रन तक बनते हुए दिखते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं हम pitch report के बारे में। यह पिच बैट्समैन के लिए बहुत ही बेहतरीन मानी जाती है। थोड़ी बहुत ड्राई पिच भी नजर आती है, जो कि शुरुआती में तेज बॉलरों को काफी मदद करेगी। बाद में यह पिच स्पिनर्स को भी काफी अच्छी हेल्प करने वाली है। अगर इन दोनों ही टीमों के इस मैदान में खेल के बारे में बात करें तो पाकिस्तान ने एक खेला है और उसमें जीत हासिल की है, वहीं श्रीलंका ने यहाँ एक मैच खेला है और हार का सामना करना पड़ा है। अगर इस मैदान के रिकॉर्ड की बात करें तो पिछले छह मुकाबले में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने पांच मुकाबले जीते हैं। तो कह सकते हैं दोस्तों कोई भी टीम अगर टॉस जीतती है तो पहले बल्लेबाजी का फैसला कर सकती है, पर इंडियन कंडीशन को देखा जाए तो यह थोड़ा पीछे नजर आते हैं। ड्यू फैक्टर की वजह से टॉस जीतने वाली टीम पहले बॉलिंग करने का फैसला करने वाली है। अगर पिछले कुछ मैचों के रिकॉर्ड की बात करें दोस्तों, जो कि हमें इस मैदान के स्कोरिंग पैटर्न के बारे में बताते हैं, तो इनको जानना बहुत जरूरी है। अगर पिछले मैच की बात करें दोस्तों, जो कि 6 अक्टूबर को पाकिस्तान और नीदरलैंड के बीच खेला गया था, जिसमें पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान की टीम ने दो सौ छियासी रन बनाए थे। जवाब में उतरी नीदरलैंड की टीम दो सौ पाँच रन पे ऑल आउट हो गई। उसके जस्ट पहले मैच में देखा गया दोस्तों कि तीन सौ उनचास रन का स्कोर बना था, चेस करने आई टीम तीन सौ सैंतीस रन पर ऑल आउट हो गई। वहीं उसके जस्ट पहले मैच की बात करें तो दो सौ छत्तीस रन बने थे, और चेस करने आई टीम दो ओवर शेष रहते ही यह टारगेट को हासिल कर लिया। तो दोस्तों, इस मैदान पे मैच बहुत ही बेहतरीन होने वाला है और सभी इस मैच में काफ़ी एंजॉय करने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इस मैदान के विकेट पैटर्न के बारे में। अगर पिछले छह मैचों की बात करें तो पेसर्स ने निकाले चौंसठ विकेट, फर्स्ट इनिंग में बत्तीस विकेट और सेकेंड इनिंग में भी बत्तीस wicket. Right arm fast bowler के नाम है संतावन, वहीं लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के नाम है सात विकेट। स्पिनर्स ने इस मैदान में इकतीस विकेट निकाले हैं, फर्स्ट इनिंग में चौदह, सेकेंड इनिंग में सत्रह। ऑफ ब्रेक बॉलर नौ, लेग ब्रेक बॉलर छह, चाइना मैन बॉलर ने चार और ऑर्थोडॉक्स बॉलर ने बारह विकेट निकाले हैं। अगर पिछले मैच की बात करें दोस्तों, जो कि पाकिस्तान और नीदरलैंड के बीच खेला गया था, जिसमें पेसर्स ने निकाले थे बारह विकेट, वहीं स्पिनर्स के नाम रहे थे छह विकेट। तो कह सकते हैं दोस्तों, यहाँ पेसर्स काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। अगर हम इस मैच में पाकिस्तान के बारे में जानने की कोशिश करें तो पाकिस्तान के हेड कोच है ग्रांट ब्रैडबर्न, कैप्टन है बाबर आजम, एक बार टाइटल जीत चुके हैं। अगर इस टूर्नामेंट के बेस्ट फिनिश की बात करें तो 1992 का worldcup, जिसमें पाकिस्तान ने टाइटल अपने नाम किया था। वहीं अगर श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका के कोच है क्रिस सिल्वरवुड, कैप्टन है धसुन सनाका, एक बार टाइटल जीत चुके हैं। उनकी बेस्ट फिनिश थी उन्नीस सौ छियानवे का worldcup, जिसमें श्रीलंका की टीम ने टाइटल अपने नाम किया था। टीमों का संघर्ष आज के मैच में हमें देखने को मिलने वाला है। rajiv gandhi international stadium इस मैच का गवाह बनने वाला है दोस्तों। अगर हम इस मैदान की बात करें तो बहुत ही शानदार और खूबसूरत ये मैदान। अगर पिछले मैच की बात करें तो आईपीएल में देखा गया दोस्तों, यह पूरी तरह से फ्लैट पिच है। अगर देखा जाए तो यह रन बनते हुए बहुत दिखते हैं। अगर हम पिछले मैच की बात करें दोस्तों तो देख सकते हो बहुत से क्रैक हमें नजर आते हैं, जो कि सीम बॉलर को काफ़ी मदद करने वाले हैं। वहीं फ्लैट पिच है तो हम कह सकते हैं कि बहुत से रन हमें बनते हुए दिखने वाले हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं बाउंड्री के डायमेंशन की। सामने की बाउंड्री तिहत्तर मीटर की नजर आती है, वहीं स्क्वायर बाउंड्री तिरसठ और चौंसठ मीटर की नजर आती है, जो कि दोस्तों एवरेज मैदान है। और बल्लेबाज हवाई फायर करने के लिए पूरी तरह से रेडी होंगे। नेक्स्ट अगर हम इस मैदान के व्यू की बात करें तो बहुत ही शानदार और खूबसूरत ये मैदान देखने में काफ़ी लुभावना प्रतीत होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वेदर रिपोर्ट के बारे में। तो आज के मैच में बारिश की कोई भी संभावना नहीं है, मैच पूरा होगा और बहुत शानदार तरीके से हमें देखने को मिलने वाला है। टीम न्यूज़ में कोई बदलाव नहीं है, कोई इंजरी की न्यूज़ नहीं आई है। नेक्स्ट अगर दोनों ही टीम के हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो पिछले दो तीन सालों में पांच मैच इन दोनों ही टीमों के बीच खेले गए हैं, जिसमें पाकिस्तान ने दो मैच और श्रीलंका ने एक मैच जीते हैं। वही दो मैच नो रिजल्ट रहा है। अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पाकिस्तान ने अपना पिछला मैच नीदरलैंड से जीता था। वहीं अगर श्रीलंका की बात करें तो साउथ अफ्रीका से बहुत ही बुरी तरह से हार कर आ रही है। तो दोस्तों आज का मैच दोनों ही टीमें जीतकर worldcup में जीत के साथ सफर करना चाहेगी। अगर दोनों ही टीमों के प्लेइंग इलेवन की बात करें तो पाकिस्तान के लिए इमामुल हक और फखर जमान हमें ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, सौद शकील, इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली और हरीस रऊफ हमें प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं बेंच प्लेयर की बात करें तो अब्दुल शफीक, आगा सलमान, मोहम्मद वसीम जूनियर और उसामा मीर हमें बेंच में नजर आने वाले हैं।
वहीं श्रीलंका टीम के प्लेइंग इलेवन की बात करें तो कुशाल परेरा, पथुम निशंका हमें पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। One down Kusal Mendis, Samarawickrama, Charith Asalanka, Dhananjaya de Silva, Dasun Shanaka, Dunith Wellalage, Kasun Rajitha, Maheesh Theekshana और मतीशा पथिराना हमें प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं बेंच प्लेयर की बात करें तो दिमुथ करुणारत्ने, लहरू कुमारा, दिलशान मधुशंका और दुशान हेमंता बेंच में नजर आने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात करें दोस्तों दोनों ही टीमों के प्लेयर्स के स्टेट के बारे में, तो सबसे पहले पाकिस्तान की बात करते हैं। फखर जमान फखर जमान ने श्रीलंका के खिलाफ नौ मैच में सैंतीस की औसत से तीन सौ बत्तीस रन बनाए हैं। फर्स्ट इनिंग में तिरालीस, ग्यारह, चौवन और चार, सेकंड इनिंग में पचास, उनतीस, सत्रह, अड़तालीस और छिहत्तर। वेन्यू में एक मैच खेल चुके हैं, पिछला ही मैच खेले थे और बारह रन बनाए थे। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो उतना खास इनका फॉर्म नजर नहीं आया है। अगर आज के मैच की बात करें दोस्तों तो ये हमें बेंच पे नजर आ सकते हैं। Let's see दोस्तों क्या होता है। नेक्स्ट है इमामुल हक। श्रीलंका के खिलाफ चार मैच में उनसठ की औसत से एक सौ चौहत्तर रन बनाए हैं। फर्स्ट इनिंग में इकतीस, सेकेंड इनिंग में हंड्रेड, दो और पैंतालीस। वेन्यू की बात करें तो पिछले मैच में पंद्रह रन बनाए थे। रिसेंट फॉर्म पिछले दो मैचों में उतना खास नजर नहीं आया है, पर बहुत ही बेहतरीन और टेक्निकल साउंड बल्लेबाज है दोस्तों, और आज के मैच में भी काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। नेक्स्ट है बाबर आजम। श्रीलंका के खिलाफ ग्यारह मैच में अंठावन की औसत से पाँच सौ पच्चीस रन बनाए हैं। फर्स्ट इनिंग में इनका औसत है बहत्तर का और सेकेंड इनिंग में इकचालीस का। फर्स्ट इनिंग में बहुत अच्छा खेलते हैं, पर सेकेंड इनिंग में दबाव में थोड़ा सा बिखरते हुए नजर आते हैं। वेन्यू की बात करें तो एक मैच में पाँच रन, पिछले कुछ मैचों से फॉर्म में नजर नहीं आया है। इनकी लास्ट बेहतरीन पारी नेपाल के खिलाफ एक सौ इक्यावन रन की देखी गई थी, उसके बाद इन्होंने उतना खास परफॉर्मेंस नहीं दिया है, पर बड़े प्लेयर है दोस्तों, होप आज के मैच में अच्छा कर सकते हैं। नेक्स्ट है मोहम्मद रिजवान। श्रीलंका के खिलाफ सात मैचों में दो सौ बाईस रन, सात कैच और एक स्टंपिंग भी किए हैं। फर्स्ट इनिंग में बावन, पैंतीस, छियासी, सेकेंड इनिंग में बीस, उनतीस। बहुत ही शानदार प्लेयर है। पिछले मैच में बहुत ही बेहतरीन पारी खेलते हुए दिखे, एक मैच में अड़सठ रन बनाया है। पिछले दो तीन पारियों की बात करें दोस्तों तो बहुत ही शानदार फॉर्म में दिखे हैं, अच्छे टच में नजर आए हैं, हमें विकेट कीपिंग में भी अच्छी खासा पॉइंट दे सकते हैं, तो ये प्लेयर दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। नेक्स्ट है सौद शकील। सौद शकील ने पिछले मैच में काफी सरप्राइजली अर्धशतक जड़ा था। उन्होंने एक मैच में अड़सठ रन बनाए हैं, काफी अच्छे टच में नजर आए हैं। Let's see दोस्तों आज के मैच में कैसे करते हैं। नेक्स्ट है इफ्तिकार अहमद। श्रीलंका के खिलाफ तीन मैच में एक सौ सात रन और तीन विकेट भी हासिल किए हैं। पिछले मैच में बनाए थे नौ रन। रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है, पर दोस्तों हमें बीच में चार पांच ओवर बॉलिंग करते हुए भी नजर आने वाले हैं, तो हो सकता है आज के मैच में वैल्यू दे सकते हैं। नेक्स्ट है शादाब खान। श्रीलंका के खिलाफ आठ मैच में बनाया है पचपन रन और चौदह विकेट हासिल किए हैं। फर्स्ट इनिंग में चार मैच में सात विकेट, वहीं सेकंड इनिंग में चार मैच में सात विकेट, तीन बार विकेट लेस भी नजर आए हैं। वेन्यू की बात करें तो पिछले मैच में बत्तीस रन बनाए थे और एक विकेट भी हासिल किए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो गेंद और बल्ले दोनों से ही काफी अच्छा कर सकते हैं। पिछले कुछ मैचों से देखा गया है दोस्तों विकेटलेस नजर आए हैं, उतने खास टच में नजर नहीं आए हैं, पर बल्ले और गेंद दोनों से ही प्रभावशाली हो सकते हैं, तो आज के मैच के लिए अच्छे हो सकते हैं। नेक्स्ट है मोहम्मद नवाज। श्रीलंका के खिलाफ दो मैच में एक विकेट है और बारह रन बनाए हैं।
बैटिंग ऑर्डर में काफ़ी नीचे आते हैं, ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हुए हमें नजर आएंगे। अगर पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो इनकी बल्लेबाजी काफ़ी अच्छा वैल्यू दे सकती है, पर बॉलिंग में उतने खासे टच में नजर नहीं आया है। और हैदराबाद की पिच बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है, तो ये प्लेयर दोस्तों आज के मैच के लिए थोड़ा इग्नोर किए जा सकते हैं। नेक्स्ट है शाहीन शाह अफरीदी, श्रीलंका के खिलाफ एक मैच में लिए हैं दो विकेट, वेन्यू में एक मैच में एक विकेट। पिछले कुछ मैचों के रिसेंट फॉर्म की बात करें तो बहुत ही शानदार इनका रिकॉर्ड, शुरुआती ओवर में विकेट चटकाने के लिए माने जाते हैं और बहुत ही बेहतरीन बॉलर है। Let's see दोस्तों आज के मैच में कैसा करते हैं। नेक्स्ट है हसन अली, श्रीलंका के खिलाफ छह मैच में सत्रह विकेट, फर्स्ट इनिंग में चार मैच में तेरह, सेकंड इनिंग में दो मैच में चार विकेट। फर्स्ट इनिंग में काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। पिछले मैच में भी दो विकेट निकाले थे। रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है, पर बहुत ही शानदार बॉलर, हमें डेथ में भी नजर आएंगे तो इंपॉर्टेंट होने चाहिए। नेक्स्ट है हारिस रऊफ, वेन्यू में एक मैच खेले हैं और तीन विकेट लिए हैं। रिसेंट फॉर्म देखें तो पिछले मैच में तीन विकेट निकाले थे। इनका देखा गया है दोस्तों, अगर विकेट निकालते हैं तो अच्छे खासे विकेट निकाल जाते हैं या फिर विकेटलेस ही नजर आते हैं। तो let's see दोस्तों आज के मैच में अगर पाकिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करती है तो ये प्लेयर काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। नेक्स्ट अगर बेंच प्लेयर की बात करें तो अब्दुल शफीक, आगा सलमान, आप इनके भी स्टेट्स पर एक नजर डाल सकते हैं। नेक्स्ट है मोहम्मद वसीम जूनियर और उसामा मीर, इनके भी स्टेट्स पर आप एक नजर जरूर डाल सकते हैं। नेक्स्ट अगर ओवर के डिटेल की बात करें तो शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली हमें बॉलिंग की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। दसवें बारहवें ओवर में हारिस रऊफ नजर आ सकते हैं। वहीं डेथ ओवर में शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली और हारिस रऊफ नजर आने वाले हैं। नेक्स्ट बात करते हैं श्रीलंका प्लेयर्स के स्टेट्स के बारे में। कुशल परेरा पाकिस्तान के खिलाफ तेरह मैच में चौंतीस की औसत से चार सौ पैंतालीस रन बनाए हैं। फर्स्ट इनिंग में इनका औसत है तैंतीस, सेकंड इनिंग में पैंतीस का। पिछला मैच में चार रन में आउट हो गए थे। रिसेंट फॉर्म देखा जाए तो उतने खास टच में नजर नहीं आया है, इंजरी से भी जूझ रहे हैं। तो let's see दोस्तों आज का मैच कैसा करते हैं। पथुम निशंका पिछले मैच में बनाए थे उनतीस रन। अगर ओडीआई कैरियर की बात करें तो चालीस मैच में अड़तीस की औसत से तेरह सौ छियानवे रन बनाए हैं। फर्स्ट इनिंग में छब्बीस और सेकेंड इनिंग में संतावन का औसत है। सेकेंड इनिंग में काफ़ी अच्छा करते नजर आते हैं, पर पिछले कुछ मैचों में देखा गया दोस्तों इनका फॉर्म काफ़ी वीक पॉइंट नजर आया है, जो कि श्रीलंका टीम के लिए काफी बुरा साबित हो रहा है। होप दोस्तों आज के मैच में अच्छा करें। नेक्स्ट है कुशल मेंडिस, बहुत ही शानदार प्लेयर, पाकिस्तान के खिलाफ चार मैचों में तैंतीस की औसत से एक सौ तीस रन बनाए हैं, पांच कैच और एक स्टंपिंग भी किए हैं। फर्स्ट इनिंग में इनका औसत है सैंतीस का, सेकंड इनिंग में पच्चीस का। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो बहुत ही शानदार और लाजवाब फॉर्म इनका नजर आया है। अगर पहले बल्लेबाजी करते हैं तो ये अनड्रॉपेबल होना चाहिए। नेक्स्ट है सदीरा समरा विक्रमा, पाकिस्तान के खिलाफ चार मैचों में चौवन रन, ओडीआई कैरियर की बात करें तो बत्तीस की औसत से छह सौ पंद्रह रन बनाए हैं। रिसेंट फॉर्म उतना खास नजर नहीं आया है। कुछ बड़ी पारियों के बाद अचानक से इनका फॉर्म में गिरावट आई है, पर लाजवाब प्लेयर है दोस्तों और इनको आप ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट है चरित असलंका, एक मैच में उनचास रन, पिछले मैच में वन मैन आर्मी की तरह एकदम डटे हुए थे दोस्तों और नवासी रन की बहुत ही शानदार पारी खेली थी। रिसेंट फॉर्म देखा जाए तो बहुत ही शानदार नजर आता है। अगर हम बीच के ओवरों में देखें तो हमें ऑफ स्पिन करते हुए भी नजर आ सकते हैं, तो उस मायने में देखें तो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं।
नेक्स्ट है धनंजय डिसिल्वा, दो मैच में बनाया है छह रन, फर्स्ट इनिंग एक, सेकंड इनिंग पाँच। वेन्यू की बात करें तो कोई मैच नहीं है, रिसेंट फॉर्म उतना खास नजर नहीं आया है, विकेट भी नहीं लिए हैं और बल्ले से भी इनका फॉर्म काफी पीछे नजर आता है, पर बहुत ही लाजवाब खिलाड़ी दोस्तों, श्रीलंका के लिए संकट मोचक खिलाड़ी के नाम से जाने जाते हैं और इनका फॉर्म काफी बड़ा क्वेश्चन मार्क दिखाता है। नेक्स्ट है दसुन सनाका, पाकिस्तान के खिलाफ चार मैच में 113 रन, फर्स्ट इनिंग 13, सेकंड इनिंग अड़सठ और दो। फर्स्ट इनिंग में इनका औसत है 20 का, सेकंड इनिंग में 26 का। रिसेंट फॉर्म पिछले मैच में बहुत ही शानदार खेल दिखाया था और बॉलिंग में भी फर्स्ट चेंज के रूप में अपने आप को लाए थे। तो दोस्तों यह काफी पॉजिटिव साइन हो सकता है और ये प्लेयर बहुत ही शानदार ऑलराउंडर प्रदर्शन करते हैं और इंडिया में खेलना काफी पसंद करते हैं। तो let's see दोस्तों आज के मैच में कैसा करते हैं। नेक्स्ट है दुनित वेलालगे, एक मैच में लिए हैं एक विकेट। ओडीआई करियर की बात करें तो 15 मैचों में 19 विकेट और एक सौ पंचानवे रन भी बनाया है। रिसेंट फॉर्म उतना खास नजर नहीं आया है, पर let's see दोस्तों आज के मैच में कैसे करते हैं। नेक्स्ट है कसुन रजीता, रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं आप, उतने खास टच में नजर नहीं आया है, बॉलिंग में भी काफी हैवी नजर आते हैं। हालांकि पिछले मैच में लोअर ऑर्डर में आके अच्छा खासा रन मार दिए, पर दोस्तों हर बार ये बैटिंग करके नहीं देंगे। और बॉलिंग की बात किया जाए तो बॉलिंग भी थोड़ी सी पीछे नजर आई है। होप आज के मैच में अच्छा करे। नेक्स्ट है मथीशा पथिराना, पिछले मैच में थोड़ा सा महंगे साबित जरूर हुए हैं, पर दोस्तों ये एक बेहतरीन बॉलर है और अगर श्रीलंका पहले गेंदबाजी करती है तो दोस्तों आप इनको जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये प्लेयर बहुत ही वैल्यूबल है। नेक्स्ट है दिलशान मधुशंका, ओडीआई करियर छह मैच में दस विकेट। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पिछले मैच में दो विकेट जरूर निकाले थे। इनका रिसेंट फॉर्म भी काफी अच्छा रहा है, क्योंकि श्रीलंका को बीच के ओवरों में काफी अच्छा विकेट निकाल के देते हैं। नेक्स्ट हम बात करें बेंच प्लेयर्स के स्टेट्स की, तो महेश तीक्षणा, दिमुथ करुणारत्ने, आप इनके भी स्टेट्स पर एक नजर जरूर डाल सकते हैं। नेक्स्ट है लहरू कुमारा और दुशान हेमंता, इनके भी रिकॉर्ड्स पर आप नजर जरूर डाल सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम बॉलर्स की यूज्ड के बारे में। स्टार्टिंग ओवर कसुन रजीता और मधुशान हमें करते हुए नजर आएंगे। फर्स्ट चेंज के रूप में हमें दसुन सनाका दिख सकते हैं। डेथ ओवर की बात करें तो पथिराना, रजीता और मधुशान हमें नजर आने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों प्लेयर्स के बैटल के बारे में। अगर फ़खर जमान की बात करें तो फ़खर जमान ऑफ ब्रेक बॉलर के सामने काफ़ी दिक्कत में नजर आते हैं। तीस इनिंग में दस बार अपना विकेट दे चुके हैं। वही लेग ब्रेक बॉलर ने भी तेईस इनिंग में इनका सात बार विकेट लिया है। चाइना मैन बॉलर भी इनको काफी तंग करते हैं, पांच इनिंग में तीन बार विकेट दे चुके हैं। अगर इमाम उल हक की बात करें तो ऑर्थोडॉक्स बॉलर के सामने तेरह इनिंग में चार बार, वहीं ऑफ ब्रेक बॉलर के सामने बत्तीस इनिंग में दस बार अपना विकेट दे चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं बाबर आजम, लहरू कुमारा के सामने काफी तंग होते नजर आते हैं। चार इनिंग में तीन बार विकेट दे चुके हैं। चाइना मैन बॉलर ने छह इनिंग में दो विकेट, वहीं ऑफ ब्रेक बॉलर ने संतावन इनिंग में तेरह बार इनका विकेट लिया है। रिजवान की बात करें तो लेग ब्रेक बॉलर से काफी तंग होते नजर आते हैं। छब्बीस इनिंग में आठ बार अपना विकेट दे चुके हैं। सौद शकील का कोई रिकॉर्ड नहीं। इफ्तिकार अहमद का उतना खास बैटल नजर नहीं आता है। शादाब खान की बात करें तो लेफ्ट आर्म बॉलर्स के सामने काफी दिक्कत में नजर आते हैं। लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलर ने छह इनिंग में दो बार और लेफ्ट आर्म चाइनामैन बॉलर ने पांच इनिंग में तीन बार इसका विकेट लिया है। अगर नवाज की बात करें तो लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलर ने तीन इनिंग में तीन बार इनको आउट किया है।
वहीं लेग ब्रेक बॉलर ने भी छह इनिंग में दो बार इनका विकेट लिया है। आगा सलमान, अब्दुल शफीक उतने खास बैटल नजर नहीं आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं पथुम निशंका, तो शादाब खान के साथ इनका बैटल काफी अच्छा नजर आता है। एक इनिंग में एक बार विकेट ले चुके हैं। वहीं ऑर्थोडॉक्स बॉलर के सामने सोलह इनिंग में पांच बार आउट हो चुके हैं। कुशल परेरा की बात करें तो ऑफ ब्रेक बॉलर के सामने इक्यावन इनिंग में सोलह बार अपना विकेट दे चुके हैं। वहीं left arm medium pace bowler के सामने छप्पन इनिंग में इक्कीस बार विकेट दे चुके हैं। शाहीन शाह अफरीदी होंगे दोस्तों सामने, तो ये बैटल काफी देखने वाला होगा। नेक्स्ट बात करते हैं Kusal Mendis, leg break bowler के सामने सैंतीस इनिंग में चौदह बार विकेट दे चुके हैं। वहीं हसन अली के साथ इनका काफी अच्छा तगड़ा बैटल देखने को मिलता है। तीन इनिंग में तीन बार विकेट ले चुके हैं। वहीं अट्ठारह गेंद में केवल सत्रह रन दिए हैं। तो देखते हैं दोस्तों आज का बैटल कौन जीतता है। नेक्स्ट है Sadeera Samarawickrama, off break bowler ने दस इनिंग में इनका चार बार विकेट लिया है। वहीं लेग ब्रेक बॉलर ने भी छह इनिंग में तीन बार इनका विकेट ले चुके हैं। नेक्स्ट बात करते हैं चरित असलंका, चाइना मैन बॉलर के सामने काफी तंग होते हैं। नौ इनिंग में अपना चार बार विकेट दे चुके हैं, पर स्पिन काफी अच्छा खेलते हैं, तो देखने वाला बैटल जरूर होगा। Dhananjaya de Silva off break bowler के सामने अट्ठाईस इनिंग में नौ बार, वही ऑर्थोडॉक्स बॉलर के सामने पच्चीस इनिंग में आठ बार अपना विकेट दे चुके हैं। नेक्स्ट है दसुन सनाका, ये भी थोड़ा स्पिनर्स के सामने काफी दिक्कत में नजर आते हैं। सदाब ने लिए छह इनिंग में दो विकेट, लेग ब्रेक बॉलर ने तेईस इनिंग में चौदह बार इनको आउट किया है। वहीं चाइना मैन बॉलर ने दस इनिंग में चार बार आउट किया है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों हमारे आज के मैच के ट्रम्प प्लेयर के बारे में। तो आज के मैच के दोस्तों हमारे ट्रम्प प्लेयर होंगे दुनित वेलालगे, जो कि बहुत ही बेहतरीन प्लेयर हैं। अगर श्रीलंका फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करती है तो दोस्तों पाकिस्तान की बॉलिंग लाइनअप काफी अच्छी है, इनकी बैटिंग नजर आ सकती है। वही हमें बॉलिंग में भी दस ओवर डालते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों आज के मैच के लिए दुनित वेलालगे बहुत ही अच्छा पिक होने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं मैच प्रेडिक्शन के बारे में। सबसे पहले टॉस की बात करते हैं तो आज का टॉस श्रीलंका जीतेगी और पहले बॉलिंग करने का फैसला करने वाली है। वहीं अगर मैच प्रेडिक्शन की बात करें दोस्तों तो आज का मैच पाकिस्तान अपने नाम करने में कामयाब होने वाली है। नेक्स्ट बात करते हैं कप्तान और उपकप्तान के बारे में। तो आज के मैच के लिए सबसे बेहतरीन और सामान्य कप्तान होंगे बाबर आजम और कुशल मेंडिस। वहीं अगर ग्रैंड लीग की बात करें तो शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ, धनंजय डिसिल्वा और शादाब खान बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। इनमें से आप किसी को भी कप्तान या उपकप्तान चुन सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों हमारी टीम के बारे में। हमने अपनी टीम में लिया दोस्तों मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, इमामुल हक, पथुम निशंका, असलंका, शनाका, शादाब खान, डिसिल्वा, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ और मतीशा पथिराना। तो ये है हमारी टीम दोस्तों। अगर हम कप्तान या उप कप्तान के बारे में बात करें तो हमने अपनी टीम का कप्तान बाबर आजम, वहीं उप कप्तान धनुष शनाका को बनाया है। आप दोस्तों इसमें चेंज करते हुए शादाब खान या डिसिल्वा को भी चुन सकते हैं। वहीं अगर पाकिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करती है तो शाहीन शाह अफरीदी भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन होने वाले हैं। तो दोस्तों आप उनमें से भी अपना कप्तान चुन सकते हैं। तो ये थी हमारी टीम दोस्तों। उम्मीद है इस टीम से आपको अपनी टीम बनाने में काफ़ी मदद मिलेगी। तो इसी के साथ हम आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। उम्मीद है यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। हम लौटेंगे अपनी नई वीडियो के साथ आपके अपने YouTube channel cricket Suchna में। तब तक के लिए जय हिंद।